इसे पता करें धान बेचने के लिए टोकन करता है या नहीं तो हलो दोस्तों आप सभी का स्वागत हमारी चैनल पंचायत इस्ट्रीम तो दोस्तों आज के वीडियो हम बात करने माल है कि धान खरदी के अंदर में धान बेचने के लिए टोकन करता है नहीं आप कैसे चेक कर सकत तो दोस्तों चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं धान बचने के लिए token कटा है नहीं या जानने के लिए आपको Google या क्राउम बाजर में चले जाना है और सिंपल से टाइप करना है cg कहा दियर तो cg खाद देलिक करके आपको टाइब कर देना है और यहां पर नीचे जाना है और यहां पर फर्स्ट में आपको इस साइड में जाना है तो फॉर्स्ट साइड में आप जाएंगे तो फॉर्स्ट साइड में जाने के बाद इस तरीक से जो इंटर्फेस आजाएंगे तो आपको सिधार नीचे जाना है यह अगल से निचे आप टो यहाँ पर लिखा हैं आप दख सकते हैं किसान पंजियन संबंदी जान कारी तो इसमें आपको चले जाना है कि उसमें जाने के बाद इस कर से आcera जाएंगे आप लुग सकते है तो यफिजिवर आपके पास एकी किसान पॉटल डाल है नगा अपर किसान कोड है तो इसमें करेंगे तो इसमें टीक करने के बाद आपको ठीप में अपना किसान कोड डाल ना है तो चलिए मैं किसान कोड़ डाल लेता हूं तो किसान कोड़ डाल लेने के बाद आपको जानकरी देखे मैं ओके कर देना है चलिए ओके कर लेता हूं उसमें ओके करने के बाद आप देख सकते हैं पूरा डीटेल जो है आ चुके हैं तो आपको नीचे जाना है नीचे आपको वाहती जानकारें यहां पर दिए गया है नाम और जोवी जमीन खर्ष। मपड़न मपड़ougher है और में लृवह वर्ट बिए गया है तो आप यहां पर देख सकते हैं इसका जो है टोकर No नहीं नहीं आकड़ीन नहीं यहां पर आॉख है तो चैनीत किसान का धान खर्दी धेतु अभी टोकन जारी नहीं किया गया है और चैनित किसान से समंधित धान नहीं लिए गया है तो इस किसान का जो है अभी तक टोकन नहीं कटा है यदि टोकन कर जाएगा तो यहां पर चैनित किसान का टोकन कट गया है लिखेंगे और यहां पर किस तारिक को कटा ह भी लिखेंगे और जो है जिदान खरीदी हो गया हो तो यहाँ पर धान खरीवाज की हो चुका है ऐसे लिखेंगे और इसमें पैसा आजाएंगे तो पैसा आग्या हैसे लिखाएंगे तो दोस्तो वीडियो फिलाल इतना है तो दोस्तो आशा करता है कि आपको आजानकरी अच्छा लगा होंगे तो दोस्तो आजानकरी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा से जरू करें और दोस्तो यदि आप हमाई चैनल पंचाथ इस्ट्रीम नहीं तो सब्सक्राइब करना न भूले तो धाना दोस्तों